देखिए, कई बार आपने कई लोगों से यह सुना होगा, वो जो व्यक्ति है ना वो बहुत ज्यादा गुस्सा करता है, उसके नाक पे हमेशा गुस्सा लगा रहता है, वो बहुत ज्यादा घमंडी है, बहुत ज्यादा अकड़ू है, बहुत ज्यादा एग्रेसिव है, वो किसी को भी चमाट लगा सकता है बीच चौड़ाई पे, या फिर किसी को भी कुछ भी चीज उठाकर पटक सकता है। उनके पास बिल्कुल भी मत जाना। ये जो सारे बातें कही जाती है ना, ये all other things are judgement कि भाई लोग बोलते हैं, मतलब फालतू बातें दिमाग से जो आ रहे हैं वो कहे जा रहे हैं, उनको विश्वास नहीं करने का। मैं आपको बोल रहा हूं, ये जो जजमेंट अगर आपके भी दिल से या मन से आ रहा है ना, उसको निगलेक्ट करिए, उसको इग्नोर करिए, उसको जेब में रख दीजिए, उसको नहीं सुनने का। ऐसा क्यों है? देखिए, हमारा जो फिजिकल बॉडी है ना, उसका एक लिमिटेशन होता है कि भाई अपना इतना पुश कर सकते हैं। अगर मैं 60 किलो का हूं और मेरे ऊपर अगर 120 केजी का कोई वेट दिया जाए तो भाई मैं ले नहीं पाऊंगा, मेरा मसल्स फटेगा, ठीक है। और वो जो मेरा अंदर से फट रहा है वो तो अलग बात, लेकिन ये जो शरीर फटेगा, जो खून बहेगा, वो देख के लोगों को जज मतलब पता चल जाएगा कि भाई इसकी फट रही है। लेकिन आपकी जो मानसिक स्थिति है वो क्या बीत रही है वो लोगों को दिखी ही नहीं। तो इसी कारण इसका भी जो मेंटल हेल्थ है उसका भी एक लिमिटेशन है, भाई इतना तक इसको स्ट्रेस किया जा सकता है, इतना कंप्रेस किया जा सकता है, उसको इतना स्ट्रेस दिया जा सकता है। ये सारे बातें जब टूट जाता है तब व्यक्ति टूट जाता है अंदर से। अब वो चीज़ दिखती नहीं है, इस कारण कोई इसके बारे में चर्चा ज़्यादा करती नहीं है। तो ये चीज़ आपको समझना है, आपका जो मेंटल हेल्थ है उसका भी अलग से प्रायोरिटी ध्यान रखना जरूरी है। रखोगे कैसे? क्योंकि उसके बारे में लोग केयर तब तक नहीं करते जब तक आप उसकी एक्सट्रीम लेवल पे पहुंच नहीं जाते हो। ऐसा क्यों है? देखो, कई लोगों को मैंने देखा जो सुसाइड कर लेता है, वो क्यों? क्योंकि वो एक्सट्रीम लेवल पे पहुंच गया है, वो और सहन नहीं कर पा रहा है, ठीक है। अब ऐसे में कई लोग ऐसे, मतलब क्यों होता है ऐसा? देखो, ये जो मेंटल हेल्थ है ना, वो यानी कि आपके मानसिकता जो है, आपकी जो मनोभाव है, उसको थोड़ा स्पेस देने का, उसको थोड़ा टाइम देने का, अपने साथ जो रिलैक्सेशन होता है, अपने खुद के साथ थोड़ा अकेले में बैठ के बात करो, अपना दिल की जो बात है उसको थोड़ा सुनने की प्रयास करो। ये सारे करने को जब टाइम नहीं मिलता, जब लोग आपको हमेशा चपक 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 करता रहता है, चाहे वो ऑफिस का बॉस हो, आपके घर परिवार के लोगों जो ताने सुना रहे हैं, आपके माता पिता हो सकते हैं, आपके दोस्त रिश्तेदार हो सकते हैं, कोई भी, जब आपके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर दिया जाता है और आप ले नहीं पाते हो, वहां पे आपके कुछ करना होता है। क्या करना होता है? कि आपके सामने कुछ एक्साइटेड कुछ हुआ, या फिर कोई आपको ताना सुनाए, या फिर कोई आपको जाके कुछ गालियां दिए, या फिर आपके जो कमजोरी है उसके ऊपर हर्ट किए, तो आप कूट कूट के रो सकते हो, या फिर आप उसी को दो बातें सुनाकर आपकी दिल की जो तसल्ली है वो कर लेते हो। ज्यादातर लोग ये करते हैं। अब वहीं पे लोगों के क्वेश्चंस आते हैं, मेंटल हेल्थ, हाँ कैसे ऑड बिहेवियर कर रही है, ऐसे छोटी बातों बातों में ऐसे गुस्सा हो, अरे छोटी छोटी बात होगा वो उसके लिए भी है, पर उससे पहले जो बीता है वो आप देख ही नहीं रहे हो। और इसी कारण आज के टाइम पे अभी वो ब्लास्ट हुआ बस, कि उससे पहले वो कॉम्प्रेस हो रहा था, हो रहा था, हो रहा था, और एट the end ऐसा कुछ होएगा होएगा कि भाई उसको फोड़ना ही है, या फिर वो कूट के रो रो के करेगा, या फिर वो क्रोधित होकर गुस्सा करके करेगा। सो ये जो मेंटल हेल्थ है ये उन्हीं लोगों के लिए आता है, ये जो प्रॉब्लम इश्यूज आते हैं जो मीनिंगफुल पर्पसफुल कुछ अच्छा करना चाहता है, समाज में कुछ पॉजिटिव करना चाहता है, लोगों के बारे में केयर करता है, उन्हीं का उन्हीं का काटा जाता है, उन्हीं का ये जो मेंटल हेल्थ है उसी की ऐसी की तैसी होती है, ठीक है। बाकी जो सारे लोग हैं ना, पापा की पड़ी या फिर वो माँ की लाडला जो है ना, वो उनको ये प्रॉब्लम वगैरह नहीं होता, क्योंकि वो रियलिटी के साथ जुड़ ही नहीं रहा है।
अगर आप रियलिटी से जुड़े हो तभी जाके आपके मन में ये प्रश्न आएगा हमारा मेंटल हेल्थ को सुधारे कैसे। ऐसा ही मेरे एक भाई ने, मेरे एक दोस्त कम भाई ने ये पूछा है कि भाई मेंस का जो मेंटल हेल्थ है उसको कैसे बैलेंस में रखे, कैसे अच्छा बनाए लॉन्ग टर्म के लिए, ताकि हम लॉन्ग टर्म सक्सेस की तरफ एकदम डायरेक्शन हरा हरा के बार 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 इधर उधर ना भटक के एक ही तरफ जा पाए। And that's the reason I am making this video. और यहाँ पे मैं आपको ऐसे ही पांच चरण बताने वाला हूं जिसको अगर कोई भी व्यक्ति इंप्लीमेंट कर ले तो भाई वो अपने लॉन्ग टर्म गोल की तरफ कमिटेड हो जाएगा, बढ़ता चला जाएगा और उसकी जो मेंटल हेल्थ है उसमें एक स्टेबिलिटी आएगा, एक सुधार देखने को मिल जाएगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखने के लिए मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं, और अगर चैनल में पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ ताकि आने वाले भविष्य में जो कोई भी रोचक वैल्यूएबल इन्फॉर्मेटिव कंटेंट मैं कष्ट करके आप लोगों के लिए बनाऊं वो सबसे पहले कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट आप तक पहुंचे। सब्सक्राइब कर लिए हो तो चलो शुरू करते हैं। पहला चरण में जो आपको करना है, डिफाइन योर ओन सक्सेस। देखिए सबके लिए सक्सेस का डेफिनेशन अलग अलग है। किसी को BMW, Mercedes, Jaguar, Lambo ये सारे चीज चाहिए, तो किसी को अपने परिवार में मेंटल हेल्थ चाहिए कि भाई सभी को सुकून में रखना है, सभी का कोई भी दिक्कत आए अपन को देखना है, अपन को रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेना है, अपन को परिवार को देखना है बस। किसी के लिए सपना होता है कि भाई मेरे को पावर चाहिए, मेरे को राजनीति का एकदम भूख चढ़ा है, ऐसा भी हो सकता है। सबके लिए जो सक्सेस है उसमें खो मत जाना। कि भाई लोग खो जाते हैं कि भाई आजकल ना सभी लैम्बो ले रहे हैं, अभी सबका बहुत बहुत बड़े बड़े बंगलों में घूम रहा है, इधर उधर जा रहा है, वो वो कर रहा है। भाई देखते रह जाओगे ना कि भाई लोगों को लगता है ना कि भाई इनके पास ऐसा हो रहा है, इनके पास ऐसा हो रहा है, मैं भी ऐसा कुछ करूंगा, ऐसा कुछ करूंगा। बिल्कुल भी मत जाना इन सारे फालतू झमेला में, बिल्कुल ही मत। सोशल मीडिया आपको दिखाएगा कि भाई ये करो वो करो, ये वो कर रहा है, या आप कितना नकेरे हो, आप कुछ नहीं कर सकते हो वगैरह वगैरह फालतू। ये सारी चीज़ें को छोड़ो, अपने आप को फालतू उधर उधर ना देकर अपने आप को पहले टाइम दो, खुद को जानो, अपने लिए सक्सेस का डेफिनेशन क्या है, आप उनको क्या करने का, अपनी मम्मी पापा को प्राउड फील करवाने का, ठीक है करवाते हैं। आप उनको बीस हज़ार कैश हर दिन आना चाहिए, ये आप उनका गोल है, ठीक है, ये मेरे लिए सक्सेस है, बस इतना काफी है, वही करेंगे। अपने लिए जो सक्सेस है वो पहले डिफाइन करो। ये लोग नहीं करते। लोग बोलते हैं मेरा जो दीदी है ना उसको ये गिफ्ट चाहिए, उसके लिए मैं काम कर रहा हूँ, मेरा जो गर्लफ्रेंड है ना उसको ये पसंद है, उसको मैं देना चाहता हूँ। भाई वो अगर दो दिन बाद कुछ और मांगेगा उसके लिए तुम काम करोगे? भाई तुम्हारे जीवन का क्या है, तुम्हारे लाइफ का पर्पस क्या है? उनको सर्व करना, उनको उनको उनके लिए जीवन जीना। अगर ऐसा ही है तो ऐसा ही करते रहो, अपनी करवाते रहो, कटाते रहो, और क्या। अपने लिए सक्सेस का डेफिनेशन, खुद क्या चाहते हैं, अपन क्या चाहते हैं, अप, अपना खुद का, मेरा सपना क्या है, मेरा लक्ष्य क्या है, मेरे जीवन का तात्पर्य क्या है, मेरे लिए सक्सेस क्या मैटर करता है, मेरी मम्मा पापा मेरे लिए मैटर करता है, हाँ करता है तो करेंगे, दैट्स इट. समाज क्या बोलेंगे, लोग क्या बोलेंगे, वो ऐसा कर रहा है, वो ऐसा कर, घंटा, I don't care about all those stuff. ऐसा जब आपकी मेंटलिटी होगा भाई अपन का सक्सेस अपन का रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपना जो सक्सेस है, अपना जो काम है, अपना जो जीवन है, यहाँ पे main character only one, it's me.
It's not you, it's not any viewers, it's not. मैं आपको ये भी कह रहा हूं कि आपके जीवन का सक्सेस का जो जिम्मेदार है, आपका जो जीवन है, it's you, you are the responsible person. तो आपके जीवन का अगर मेन कैरेक्टर आप ही हो, रचो अपना दुनिया, जैसा चाहो ऐसा मूवीज बनाओ। अपने जीवन में आप कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र हो, बस उसको मानो और उसी के अकॉर्डिंग अपने दिमाग को बोलते रहो, अपन ऐसा कर सकता है, कैसे करे बता मेरे को। दिमाग को बार बार बोलते रहोगे अपन को यही करना है, यही करना है, यही, दिमाग आपको बताना शुरू कर देगा। अब इसलिए ना अपने लिए जो सक्सेस है उसके साथ कमिटेड हो जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये मैं 2017-18 से कर रहा हूँ कि भाई अपना जो सपना है उसको अलाइन कर रहा हूँ। मैंने विजन बोर्ड बनाया है और कांच से बहुत अच्छे से फ्रेम करके बहुत अच्छे से दीवार पे एकदम, जब मैं बिस्तर से सुबह उठता हूँ मेरे सामने वो लगा होता है। अब वो मैं दिखा नहीं सकता आपको, ठीक है, वो पर्सनल है थोड़ा। सो यही है वो रीज़न है कि आपको भी ना, आपको वो करना है, वो आपको बूस्ट देता है, वो आपको एक कमिटमेंट देता है, आप उनको वही चाहिए, वरना मुझे कुछ नहीं चाहिए। जीवन जाए बाहर में, हमको कोई नहीं चाहिए, हमको वही चाहिए जो लिखा है, जो मैंने किया है, वो मेरा फिक्स्ड है भाई। वो आपके जीवन का एक अलग दिशा दिखाता है। आपकी मेंटली जितनी भी सारी ये इचक बिचक चिक चक चुक चक हो रहा है ना, फर्क नहीं पड़ेगा तब। भाई आपको मिलियन डॉलर कमाने हैं और अचानक से कोई भीख मांगने के लिए आपके पास सौ रुपये, हज़ार रुपये, दो रुपये, मतलब कुछ भी मांग रहे हैं, वहां पे आप टाइम वेस्ट करोगे नहीं। अगर कोई छीन के भी चला जाएगा आपको फर्क नहीं पड़ेगा। भाई मेरे को वो करना है, वो काम मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। और ये मैं बता नहीं रहा हूं, अंदर से फील आता है। और इसके लिए माइंड को फ्रेम करना जरूरी है। फ्रेम हो जाएगा उस समय के साथ साथ धीरे धीरे हो जाएगा। आपको बस करना क्या है, अपने लिए सक्सेस को पहले डिफाइन करो, लिखो, उसको बना डालो, सामने रख डालो और उसको ही साथ कमिटेड रहो। बाकी कुछ भी जो चाहे, जो चीजें चल रही चल, उसको पाना है बस, और कुछ नहीं। ये करिए, आगे बढ़िए। दूसरे चरण में जो आपको करना है, you have to set priorities. यहां पे आपको यही करना है कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, इसको डिफाइन करना है। देखिए, आपने आपके लिए सक्सेस का डेफिनेशन बनाया, आपकी पर्सनल फुलफिलमेंट कहां होगी, आप क्या चाहते हो, वो सब आपने लिखा। लेकिन उसके बाद क्या होता है, बहुत सारे डिस्ट्रैक्शन आते हैं, बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज आते हैं। किस चीज के? सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज आते हैं। जैसे कि समाज में अगर कहीं पे कूड़ा कबाड़ा पड़ा हो, उसका परिष्कार करने का जिम्मेदारी आप ले लेते हो। कई बार कोई लड़की अकेले घर से बाहर आ रही है, आप उसको पहुंचा देने के लिए चले जा रहे हो। आपकी गर्लफ्रेंड आपको एक बार कॉल किया, आप दौड़ के चले जा रहे हो। आप माता पिता की सहायता करने के लिए बर्तन धोने लग रहे हो। ऐसे बहुत सारे कामों में हम फंस जाते हैं। आप बोलोगे मैं नहीं करूंगा तो कौन करेगा? अगर आप नहीं होते इस दुनिया में, अगर आप एग्जिस्ट नहीं करते तो कौन करता? अगर आप अपने मम्मी पापा के साथ नहीं रहते और कहीं पे जाके आप काम करते तो कौन करता? अगर आप नहीं होते दुनिया में, आप मर गए होंगे या फिर आपने कभी पैदा ही नहीं हुआ, तब कौन करता? अगर आपके जीवन की लक्ष्य आपको पता है और आपको वो करना है और it's really very serious for you, तो आपको उसी के लिए complete attention, complete work, complete dedication चाहिए भैया। और अगर आप ऐसा नहीं दे रहे हो तो भैया आप अपने सपनों के लिए, अपने जो फ्यूचर आपने देखे हो उसके साथ कंप्रोमाइज कर रहे हो। और यहाँ पे लोग, बहुत सारे लोग बोलते हैं ना, बहुत सारे सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं, जैसे कि गर्लफ्रेंड को छोड़ना पड़ता है, अपने परिवार को छोड़ना पड़ता है, अपने दोस्तों को पीछे छोड़ना पड़ता है, तब जाके कोई व्यक्ति सफल होता है। नहीं, वो छोड़ना नहीं पड़ता है।
अगर आपने किसी चीज को शिद्दत से चाहा, जैसे कि मेरे को एक बिजनेस बनाना है, मल्टी मिलियन डॉलर बिजनेस बनाना है, ठीक है, मान लेते हैं ऐसा मेरा गोल है। अब उसको करने के लिए जब मैं कमिटेड हो रहा हूँ, नए नए स्किल्स ले रहा हूँ, नए नए चीज़ों को सीख रहा हूँ, नए नए कनेक्शन बना रहा हूँ, वो पीछे छूट नहीं रहा है, वो, वो कंप्रोमाइज या सेक्रीफाइस नहीं है, ऑटोमेटिक मेरा प्रोग्रेस हो रहा है, ग्रोथ हो रहा है। तो जो मेरे को चाहिए उस हिसाब से मेरे को लाइफ डायरेक्शन दे रहा है, आगे बढ़ रहा हूं मैं। उसके बाद एक समय के बाद मेरा एक समय आएगा जब ये सारे मैंने फुलफिल कर लिया। अब आप बोलोगे कि भाई ये सारी चीज़ें पीछे छूट गई, क्योंकि आपने वो चाहा है। अब आपने जो चाहना है वो चाहो। देखो, अगर आप लोगों के पीछे दौड़ोगे, अब यहां पे completely depends up to you कि आप चाहते क्या हो। अगर आप अपने जीवन से परिवार के साथ मिलकर सुकून चाहते हो तो भाई ये बहुत बड़ी बड़ी बातें, बहुत लंबी चौड़ी भाषण, महानता, ये सारी चीज़ें आपके लिए नहीं है। सीधी सी बात है। अगर आपको दो वक्त की बस खाना मिल जाए तो कोई भी काम कर लो, कहीं पे भी जाओ, कैसे भी जीना है तो जियो, it's completely up to you. आपके लिए सक्सेस क्या है पहले यही तो मैंने बोला, और उसके बाद आपको जो करना है वही करना है। परिवार मेन है तो परिवार को सुनिश्चित करने के लिए मेरे को करोड़ों चाहिए, चाहिए हाँ तो चाहिए, तो कैसे कमाए, उसके लिए परिवार को भी देखना है, ये करना है। लेकिन वो करोड़ों ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर करोड़ हो गया तो ये हो जाएगा, तो करोड़ में ज्यादा फोकस, और यहाँ पे परिवार के साथ भी आपको समय धीरे धीरे देना है। अब निर्णय आपको है कि क्या करने का क्या नहीं करने का, प्रायोरिटीज सेट कर लो कि भाई अपन इतना काम होगा तो करेगा, इतना काम होगा तो करेगा, वरना वही करेगा, ठीक है। कोई और को हम इसको काम को सौंप देंगे, अगर हमसे नहीं हो रहा है हम कंप्लीटली बोल देंगे हमसे नहीं हो रहा है, हम घर से बाहर नहीं निकले, कई साल हो गए हम बाहर नहीं निकले, कोई भी ओकेशन में बाहर नहीं निकले, किसी दोस्तों के साथ बातचीत नहीं की है, और अचानक से अगर कभी याद आ गया किसी से बात भी कर लिया, लेकिन काम करते हुए मेरे को कभी याद भी नहीं आता। अगर मैं स्किल डेवलपमेंट कर रहा हूँ, अपने काम के ऊपर फोकस्ड हूँ, हर वक्त काम कर रहा हूँ, तो डेफिनेटली सक्सेस तो वेट ही कर रहा है। जैसे मैं उसको ढूंढ रहा हूँ वो भी मेरे को ढूंढ रहा है। ये चीज़ आपको भी समझना है। अब निर्णय आपका है कि आप इस तरफ आगे बढ़ना चाहते हो कि नहीं। अगर बढ़ना चाहते हो तो भाई प्रायोरिटी सेट करो, आगे बढ़ो। अब तीसरे चरण में जो आपको करना है, आपको थोड़ा डरना है। लाइफ की जो अनसर्टेनिटीज है कि कभी भी कुछ भी घटित हो सकता है, जो आपने बनाया वो बने बनाए चीज अचानक से ताश की पत्तों की तरह बिखर सकता है, ये समझ लो। आपकी माता पिता के लिए आपने बहुत कष्ट किए, करोड़ों कमाए, और उसके बाद एक सुकून से भरी जीवन आपके लिए इंतजार कर रही है, ऐसी वाली आपकी स्थिति, अचानक से उन दोनों का देहांत हो गया एक साथ। पॉसिबिलिटीज आर देयर, हो सकता है ऐसा। इन सारे चीजों को ना, अपने जितने भी सारे दुख हैं, जितने भी सारे डर है कि ऐसा हो सकता है, उन सारे चीजों को जी लो अपने मन में, ध्यान में बैठो कभी आराम से, सुकून से, सब कुछ मिट गया, सब कुछ मेरे पास और कुछ नहीं है खोने को, ऐसे स्थिति में अपने आप को लेके जाओ, आपकी स्ट्रेस की ऐसी की तैसी, आपकी मेंटल हेल्थ ऊपर जाएगा सर। ऐसा क्यों है? क्योंकि आप अपने जो वास्तविक रूप है उसके साथ अवगत हो पाओगे, देख पाओगे अपने आप को, मैं कौन हूं। और तब ये बाकी सारे जो सारे चीजें चल रही है, लोग हैं, ये रिश्तेदार है, ये मेरा गर्लफ्रेंड है, ये मेरा बॉयफ्रेंड है, ये मेरा दोस्त है, मित्र है, सखा है, घंटा है, कुछ नहीं है, खाली पड़ा हुआ है। और बाकी जो भी सारे चीजें चल रहा है, इट्स ऑल विचार इन योर हेड, आपके दिमाग के अंदर बस विचार है और कुछ नहीं। और यही सारे विचार आपको याद दिला रहा है कि आप कौन हो, क्या हो, क्या करते हो, क्या खाना चाहिए, क्या करना चाहिए, सारे आपके थॉट्स है, विचार है। अब इसको जब आप एनालाइज कर रहे हो, आपके जो डर है वो भी थॉट्स ही है, घटित नहीं हुआ है, होने वाला भी नहीं है। अगर हो, होता भी है कोई घंटा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये अनसर्टेनिटीज से हमको प्यार है, जो भी होगा परिवर्तनशील है, उस सारे चीजों को एक्सेप्ट करने के लिए हम इधर बैठा है। ये जब आपके मन में आएगा, जब आपकी बॉस आपको गाली देके चला जा रहा है, भाई गाली दे रहा है, दो दिन बाद प्रमोशन देगा, अरे वो चिल चिल, ये माइंडसेट आ जाएगा। जब आपको कोई फालतू में एक चांटा भी लगा के जाएगा, आज चांटा दिया दो दिन बाद माला पहनाएगा, एकदम राष्ट्रपति बनाएगा हमको, ये जो सुकून है अंदर से, आप अपने माइंड को अचानक से फ्रेम कर पाओगे। जब आपने लाइफ की अनसर्टेनिटी से प्यार किया, उसको इश्क करके लगा लिया गले कि भाई जो भी होगा अपन दिल खोल के जिएगा, कोई घंटा पर चिल ब्रो चिल, ऐसा स्थिति हो जाएगा। और ऐसा एक दिन में नहीं होता, मेरे को पता है, बहुत बहुत मतलब बहुत सारा डर होता है। मैं बहुत ज़्यादा डरता था अंधेरे से, ठीक है, मैं बहुत ज़्यादा डरता था सांप से, मैं बहुत ज़्यादा डरते था अकेले रहने से, मुझे बहुत सारे डर लगे रहता था। इन सारे डरों को मैंने जीता नहीं, मैंने उन सारे डरों को गले लगा लिया कि भाई सांप होगा क्या करेगा, काटेगा, मर जाएंगे, ठीक है। सांप के सामने गए हम, ठीक है, उनको हम स्पर्श किए, एक सांपुरे आया था, वो जो सांप लेके खेला करते हैं ना, उनके साथ, ठीक है, उनके उन, उनके साथ, मतलब वो मेरे हाथ पकड़े थे और मैं सांप के ऊपर हाथ दिया, मेरा डर धीरे धीरे कम हो गया। इसका मतलब ये नहीं कि आज सांप देखते मैं मेरे को डर नहीं लगता, मेरे को अपनी सिक्योरिटीज बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, मैं वहाँ से भाग जाता हूँ। बट वो जो डर है कि भाई सांप मार देता है, नहीं, सांप को डर लगता है इसलिए मारता है, जब फैक्ट पता हो गया। कभी भी मैं मर सकता हूँ, मैं, मेरे ऊपर से फैन गिर सकता है, मैं मर सकता हूँ, ठीक है, अचानक से मैं मतलब हार्ट अटैक हो सकता है, मैं स्ट्रोक हो सकता है, कुछ भी परिवर्तन हो सकता है। ये सारी चीज़ें जब हमको लगता है कि भाई जो होगा देखा जाएगा, इस बारे में चिंता नहीं है, अभी जो मैं कर रहा हूँ वहाँ पे मैं कंप्लीट फोकस होके नहीं, यानी कि जो लिव इन प्रेजेंट वाला मोमेंट है वो तभी जी पाओगे जब जितने सारे डर हैं उसको आप गले लगा लोगे कि भाई जो होगा देखा जाएगा, कोई घंटा फर्क नहीं पड़ता, जो होगा देखा जाएगा, जो घटित होगा होने दो। अपन को अपने लाइफ से, अपने पर्पस से, अपना जो काम है उससे इश्क है और अपन सारे चीज़ों को लेकर आगे चल रहे हैं। जो होगा राम भरोसे, जो होगा देखा जाएगा, ऐसा वाला स्थिति, ठीक है, ऐसा बनाओ। और अगर बना नहीं पा रहे हो तो क्या करने का, अपना जो डर है उसके बारे में चिंतन करो कि वो आपके सामने आ गया। आंख बंद करके ध्यान में कभी बैठना और चिंतन करना, ये सारी चीज़ें आपके साथ घटित हो रहा है। आपके परिवार वाले आपसे छूट रहे हैं, आपके जो करीबी लोग हैं, जो जिनसे आप बहुत प्रेम करते हो, वो आपसे छूट रहा है, वो आपसे बात नहीं करता, फिर भी आप अपने आप को जब अकेले पाओगे ना, तब भी आप एक अनंत संभावनाओं के बीच में अपने आप को खड़े पाओगे कि भाई जब आप एक जीरो होते हो, एक डॉट होते हो, उस डॉट से हजार लाइंस क्रिएट हो सकते हैं, हजार नहीं मतलब अनलिमिटेड लाइंस क्रिएट हो सकते हैं। इसी कारण मेरे नाम पे हर जगह पे जीरो है भाई, जीरो यानी कि अनलिमिटेड पॉसिबिलिटीज, ये भी मैं दर्शाता हूं। इसी चीज को आपको भी समझना है भाई कि भाई लाइफ कभी भी अंत नहीं होता है, कभी भी नहीं। कोई भी छोड़ के चला जाए, कोई भी कितने ही करीबी व्यक्ति क्यों ना हो, कुछ भी हो जाए, अगर मैं हूं तो जीवन है, और अगर मैं ही नहीं तो जीवन रह के भी क्या। ये चीज़ आपको समझना है। अगर आपने इसको रियलाइज़ किया डेप्थ में जाके, तो आप आने वाले जो पीढ़ी है उसको भी समझ पाओगे, मतलब आने वाली जो चरण है उसको भी समझने में आपको आसानी होगी। तो चलिए अगला चरण देख लेते हैं। अब चौथे चरण में जो आपको करना है, अपने आप को बोर करना है, अपने आप को डिस्कम्फर्ट से प्यार करवाना है, अपने आप को टफ सिचुएशन में डालना है और देखना है अपना कितना सहनशीलता है, आप कितना कर सकते हो। मेंटल स्थिति भी वो ऑब्जर्व करने वाली बना लो कि भाई आपको बॉस प्रेशर दे रहे हैं, कितना प्रेशर आप झेल सकते हो। भाई chill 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 bro chill bro करके चला रहे हो, ठीक है चलाओ, कोई दिक्कत नहीं है, पर अपने आप को एनालाइज मोड पे रखो। अगर आप पुशअप करते हो डेली बेसिस पे, अगर आप डेली बेसिस पे वर्कआउट करते हो, तो भाई अपना स्ट्रेंथ पता होगा कि भाई मैं एक, एक ही सेट में तीस पुशअप कर सकता हूँ, मैं ऐसा कर सकता हूँ। ये जो आपका लिमिटेशन है ये आपको पता होनी चाहिए, आप कितना ले सकते हो, कितना लोड ले सकते हो, वो आप तय कर लो। और उसके बाद अपने आप को जानबूझ के डिस्कम्फर्ट में डालो, अपने आप को जानबूझ के बोरिंगनेस का शिकार करो। देखो आज के डेट पे जो सोशल मीडिया है वो आपको हमेशा एंगेज रखते हैं, कुछ ना कुछ देते रहते हैं, मजाक, आप स्क्रॉल करते जाते हो करते जाते हो, समय कैसे बीत जा रहा है आपको पता ही नहीं चल रहा है। लेकिन ऐसे स्थिति में जब आप अपने आप को बोरिंग करते हो, जैसे कि आप कूट रहे हो, आप, आप, आप कोई कुकिंग कर रहे हो, उसके लिए आप जो सब्जी है उसको कूट रहे हो, कूट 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 कर रहे हो, आ, या फिर आप कोई घर का काम कर रहे हो, या फिर हथौड़ी लेके कुछ ब्रेक ब्रेक ये कर रहे हो, यानी कि आप ऑफलाइन में कुछ कर रहे हो, एकदम कॉन्सेंट्रेट होके कुछ कर रहे हो, फोकसफुली कुछ कर रहे हो, वहां पे आपके दिमाग को बहुत तकलीफ होता है। देखो जो स्ट्रेस में है ना आज के डेट पे अधिकतर बंदा वो ये है कि वो डिजिटली अपने पास बहुत ज़्यादा समय है, वो डिजिटली बहुत ज़्यादा एंगेज है, अपने आई के ऊपर प्रेशर हो रहा है, कुछ ज़्यादा नया सोच नहीं पा रहा है, बाहर की दुनिया को देख नहीं रहा है, बहुत सारे दोस्त बना नहीं रहा है। ये भी एक रीज़न होता है कि भाई अपन को ना एक जगह पे फोकस डेडिकेटेडली काम करना है, चाहे वो किताब पढ़ना हो, चाहे वो एक्सरसाइज करना हो, चाहे वो घर का काम हो, ऐसा कुछ करो जिससे कि आपका माइंड जो है ना वो एक जगह पे ऑफलाइन कहीं पे फोकस्ड हो पाए। उसको जब आप करते हो, अपने आप को जानबूझ के जब डिस्कम्फर्ट में डालते हो, आपकी जो मेंटल हेल्थ है वो डेवलप होता है सर। क्योंकि उसका जो क्या बोलते हैं वो स्ट्रेस होता है ना कि भाई एक चीज को अगर ऐसे ऐसे करके खींचोगे ना, वो एक समय के बाद मतलब फाड़ जाएगा, मतलब टूट जाएगा, कूट जाएगा, ऐसा होता है ना। तो वो जो लिमिट है वो धीरे धीरे बढ़ता है अगर रेगुलर बेसिस पे आप उसको करते हो तो। तो जैसे कि हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारे मसल्स पे थोड़ा पेन होते हैं, लेकिन वो इंक्रीज होता है। उसी प्रकार आपकी जो मेंटल मसल्स है वो भी डेवलप होता है जब आप उस पर प्रेशर देते हो, उसको एनालाइज करते हो, एक लिमिट तक बढ़ाते हो, हर दिन थोड़ा थोड़ा करके बढ़ाते हो। ऐसा करते जाओ, अपने आप को डिस्कम्फर्ट में डालते जाओ, बोरिंगनेस का शिकार मत बनो, बोरिंगनेस को एंजॉय करो एंड डेफिनेटली आपका जो मेंटल हेल्थ है वो डेवलप होना शुरू कर देगा। क्योंकि इसके अंदर आप कभी भी नेचर में भी घूम सकते हो। कई बार अगर आप कहीं पे ऐसे हो ना कि अचानक से चुपचाप बैठे हुए हो खिड़की की तरफ मुंह करके और आपने गाना लगा दिया एक छोटा सा, मतलब सैड सॉन्ग लगा दिया या फिर कोई स्लो मोशन गाना लगा दिया, इट्स नॉट ठीक ठाक। बार बार आपको क्या बोलते हैं वो एनर्जी क्यों चाहिए, बार बार आपको लोगों की अटेंशन क्यों चाहिए, छोड़ो लोगों की अटेंशन भी छोड़ो, वो जो क्या बोलते हैं एंगेजमेंट क्यों चाहिए आपको, हर वक्त रोचक चीजें क्यों चाहिए, हटाओ इसको, जो रियलिटी है वो बोरिंग है। इस बोरिंग चीज़ को जब आप गले लगा लोगे तो ये जो सारी चीज़ें हैं ना, जो सोशल मीडिया की चीज़, ये आपको बहुत ज़्यादा तुच्छ लगने लगेंगे, क्योंकि भाई ये जो सारी चीज़ें हैं ना वो आपको कुछ मिनटों की प्लेजर देंगे, लेकिन जब आप रियलिटी जो बोरिंगनेस है उसको ही गले लगा लोगे प्यार से, तो ये तो और भी ज़्यादा आसान है। ये तो भाई ऐसे ही ऐसे ही देखते हुए तो उसमें मज़ा आ रहा है, लेकिन जब आप खुद सोच सकते हो, खुद जब कुछ नया चीज़ बना सकते हो, उसमें आपकी सबसे ज़्यादा मतलब खुशी होती है कि भाई मैं ये बना पाता हूँ। तो मेंटल सेटिस्फेक्शन वहाँ पर भी आता है। मेंटल हेल्थ को बढ़ाने के लिए अपने आप को टाइम दो, यही फैक्ट है। तो इसी कारण आपको वो जो बाकी सारी चीज़ें हैं, जो डिस्ट्रैक्शन है, उसको हटाने का है और काम करने का है, अपने लिए कंसंट्रेट होके, फोकस्ड होके उसको करिए, आगे बढ़िए। अब last but not the least, पांचवें चरण, जिसको अगर आपने सही से कर लिया तो मेंटल हेल्थ का जितने भी सारे इश्यूज है वो रिजॉल्व हो जाएंगे, आपकी मेंटल हेल्थ तरक्की के तरफ बढ़ना शुरू कर देगा। वो क्या है सर? वो मेरा फेवरेट है, वो है भाई लोग तो कुछ भी कहेंगे, लोगों का काम है कहना, तो उनको कहने दो, कहने दो, फर्क नहीं पड़ता हमको, ये याद रखना। और इसके लिए क्या करना है, अपना जो काम है उसको सही से निभाना है। अपने लिए जो सक्सेस डिफाइन किया उसके लिए जो काम है, step by step action plan खुद के लिए, खुद के प्रति अकाउंटेबल बनो। लोग क्या बोलेंगे उसके लिए फर्क न मत पड़ो, लोग अप्रूवल देंगे तब होगा, तो भाई आप किसी भी मतलब कुछ भी नहीं कर पाओगे। अगर कोई व्यक्ति दुकान खोलना चाहता है, ठीक है, और बोलता है कि भाई मेरा जो ग्राहक होंगे उनको मैं पहले देखूंगा, ग्राहक से मैं पूछूंगा, या फिर जितने भी सारे लोग हैं इधर उधर के उन सबको पूछूंगा किस चीज का दुकान करूं, तब जाके मैं दुकान खोलूंगा, अगर लोग आएंगे तब मैं खोलूंगा दुकान। तो ऐसे करते हुए कुछ नहीं होता। उसी प्रकार अगर आपके जीवन में आप लोगों की अप्रूवल्स लेते रह गए कि मेरे को ये करना उचित होगा कि नहीं, मैं ऐसे कैसे करूं, मैं ऐसे करूं कि नहीं करूं, ये सब करते करते आपकी जीवन आधा कब खत्म हो जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। ऐसे होते हुए ऐसा भी हो सकता है कि अगर आपकी उम्र है मतलब 20 साल, हो सकता है आपकी 40 साल का आयु है और 20 साल ऐसे ऐसे ही करके निकल जाएगा। तो इसी कारण भैया लोगों के अप्रूवल के भरोसे मत बैठा रहो, जो अपने लिए सही लगता है, जो अपना ड्रीम्स है उस हिसाब से जो कर सकते हो करो। और लोग तो बोलेंगे भाई, अगर आप ब्लू कलर का शर्ट खरीदोगे लोग बोलेगा कि जो पीला कलर है वो आप पे ज्यादा सूट करता है, घंटा फर्क पड़ता है हमको भाई, उस चीज को समझो और अपना जो काम है उसको सही करो। जैसे कि मैंने एक कोर्स बनाया है कि लोग जो डिमोटिवेट होते हैं, लोगों को लगता है कि भाई अपने आप को हमेशा मोटिवेशन की जरूरत है, बाहर से बाहर से बार बार ढूंढ रहे हैं ना मोटिवेशन, उनको समझ नहीं आता क्या करो। उनके लिए मैंने बनाया है अंतः प्रेरणा, यानी कि आपके अंदर से मोटिवेशन की जो स्रोत है उसको जानो, उसको पहचानो, उसको इंप्लीमेंट करो। कुछ एक्शन प्लान है, शॉर्ट एक्शन प्लान है जो मैंने अपने साथ इंप्लीमेंट किया, अपना जो डर था उसको मैंने भगाया, अपने आप को ऑलवेज अंदर से मोटिवेटेड किया, चार्ज अप किया, उसके बाद मैं आगे बढ़ा, जीवन में सफलता की तरफ मैं बढ़ना शुरू किया। ये जो चीज़ है उसको मैंने एक कोर्स के फॉर्मेट में बना दिया, अंतःप्रेरणा। उसको अगर आप देखना चाहते हो, पाना चाहते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने हमेशा लिंक दे रखा है, चेकआउट करो। और पहले तीस व्यक्तियों के लिए सिक्सटी सेवन परसेंट ऑफ है, जल्दी जाइए अभी चेकआउट करिए। बाकी ये जो वीडियो आपने देखा, क्या क्या चीज़ आपने सीखा, कमेंट में जरूर बताना। और यहाँ पे मैं बोलना चाहता हूँ, जैसे मेरा जो काम है वो एक अलग चीज़ है जो लोगों के वैल्यू प्रोवाइड कर रहा है, तो ऐसी स्थिति में लोग चाहे मुझे कुछ भी बोले, मुझे उससे घंटा फर्क पड़ता है, क्योंकि मेरे को पता है मैं क्या कर रहा हूँ। मैं लोगों को सही दिशा दिखा रहा हूँ, अगर कोई डिमोटिवेटेड है उसको सही दिशा दिखा रहा हूँ, अगर कोई सेल्स करना चाहता है उसको सेल्स सिखा रहा हूँ, अगर कोई बात करता है पैसों की, मनी बेसिक्स जो मैंने कोर्स बनाया वो पैसों के रिगार्डिंग सारे जो फाइनेंशियल लिटरेसी रिगार्डिंग बात है, सब कुछ वहाँ पे मैंने डिस्कस किया है, कैसे पैसा काम करता है, sales के अंदर साइकोलॉजी कैसे काम करता है, ये सारी चीजें कोई और प्रोवाइड करता है क्या? नहीं करता है। तो भाई अगर करता भी है, मेरी तरीके से प्रोवाइड नहीं करता, मेरा जो एक्स्ट्रा फ्लेयर वहां पे ऐड है वो नहीं है। अगर मैंने, मैंने जो प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट किया है वो किसी ने नहीं किया। मेरे जिस प्रकार से दुनिया को देखा है, मैंने जिस, जिस लोगों से मैंने मिला है, कंप्लीटली डिफरेंट। तो इसके लिए अपना खुद की वजूद बनाओ, आप क्या कर सकते हो उसको जानो, उसको करो, और दुनिया क्या बोले, दुनिया जाए तेल लेने, हमको अपना काम करना है। बाकी भाई चिल ब्रो, ऐसा करो, जीवन में आगे बढ़ो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे रहना। जय हिंद, जय भारत।